आकर्षन की सकती, चुम्बक की तरह खीचने की सकती, काम की सकती, काम अर्थात एक ऐसी अद्बूत और स्रीजन करने की सकती, आप उसे कैसे प्राप्त कर सकते हैं, वो भी सत्य में, सत्य में अर्थात पूर्ण रुप से 100% आपके अंदर असीमित आकर्षन हो, अट्रैक्शन हो, मैगनेट का पावर हो, और काम की सकती भी इतना अद्बूत हो, कि वैवाहिक जीवन में कहीं दुख भी ना हो, और कहीं तकलीव भी ना हो, क्योंकि सत्य की जो सकती है, वह सकती लोग के साथ साथ इसके बाद भी आपको सुख और आनंद और सांती ही देती है, तो सत्य की जब आप पालन करेंगे, सकती को प्राप्त करेंगे, तो आपके अंदर एक अद्बूत आकर्षन के सकती का स्रिजन होगा, मैगनेट पावर, चुम्बा के पावर, और वैव पर्षन ऐसा तेज, ऐसा ओज, ऐसा सकती आपको मिलेगा, कि आपकी सोच और समझ से भी परे हैं, और यह संभाव है, क्योंकि जब आप सही चीजे और सही चीजों को प्रमारित हो करके पालन करते हैं, तो वह चीज आपके पास आना सुरू हो जाता है, और जैसे आपके पा उसका स्वामी बन जाते हैं, या फिर आप उसका मालिक बन जाते हैं, तो इस तरह से जब नियम का पालन करेंगे, तो सक्तियां जो है, आपके अधीन हो जाएगी, और आपके लिए कार्य करना शुरू कर देगी, आकर्षन काम और चुम्बा, खीचने की सक्ति, मुलतह काम देव को इसका देवता माना जाता है, लेकिन इसकी सक्ति को पाने के लिए काम देव के साधना के साथ साथ, आपको सत्य कभी पालन करना होगा, सत्य अर्था, ऐसे चीजें जहां पे पूर्ण रुप से प्रमानित होकर के बात होगे, सबसे पहले इस सक्ति को पाने के लिए अगर कोई भी जीवन हो कहीं पे भी कुछ भी समस्य नहीं आएगा इतना गैरेंटी है कि कि यह पावर जो है जब आप इस नियम का पालन करेंगा तो मिलेगा क्या होता है जाने अन जाने में जो गलतियां है और जो गलत तरीके हैं गलत मार्ग है उस पे चलने के कारण आपकी जो दसा और दिसा दोनों जो है प्रभावित हो जाती है और उसी के फल्सवरुप व्यक्ति जो है कमजोर हो जाता है, छीण हो जाता है, शक्तियों का हराश कर देता है, तो देखिए, जिसके पास जितना ज़्यादा धन होगा, वह उतना ही खुसी के साथ अपने खर्चे को और अपनी चीजों को खरीद सकता है, यह तो सकते है, उतना ही ज्यादा आपके अंदर पावार आएगा और जब आपका ओज तेज और सक्ती एकत्रित है उतना ही ज्यादा आपके अंदर आकरशन, खिजने की सक्ती और संमोहन की सक्ती रहेगा तो इन सब चीजों को प्राप्त करने के लिए पूर्ण एमानधारी के साथ और नियम vine동 में। नियम यह कि पराय इस तरीकी तरफ ध्यान नहीं देना है नहीं गलत और अनुचित कार्य करना हैं अपने आपके साथ नाहीं ऐसा कोई कारे करें कि जिसाने के आपके सक्ति जो है छीन हो जब यह सक्ति आपके पास जमा रहेगा और फिर उसके बाद इस साधना को करेंगे काम देव के तो आप सोच भी नहीं सकते ब्रत भ्यानक तरीके से आपके अंदर एक ओज तेज उर्जा निकलेगा जो आज पास की लोगों को अपनी तरफ खीच लेगा इसका उ संतानोत पत्ति के लिए वैवाहिक जीवन में साथी को खुशी करने के लिए संतानोत पत्ति सदुप्योग होना चाहिए